हेलो स्टूडेंट, जैसा कि आप लोग का बहुत भ्रम का स्थिति पैदा हो गया है कि हम लोग क्या-क्या टॉपिक पढ़ें, क्या-क्या नहीं पढ़ें। आइए हम लोग फटाफट देखते हैं कम समय में कि कौन-कौन सा टॉपिक पढ़ें जिससे हमको जो है ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आ जाए और हमको परेशानी ना हो। तो यहाँ पे पहला जो है some basic concept of chemistry, इसमें हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले सिग्निफिकेंट फिगर देख लेना है। सिग्निफिकेंट फिगर जो होते हैं चार पाँच रूल जो हैं उसको आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा, क्या क्या है क्या क्या नहीं, और उसी से रिलेटेड जो है एकदम फटाफट देख लीजिएगा। नेक्स्ट है हम लोग का साइंटिफिक नोटेशन, ये भी आप लोग साइंटिफिक नोटेशन अच्छे से देख लीजिएगा। एसआई यूनिट है, एसआई यूनिट जो सेवन टाइप का एसआई यूनिट होता है और टू सप्लीमेंट्री यूनिट होता है, इसको देख लीजिएगा। लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन देख लीजिएगा, जिसमें हम लोग का चार पांच लॉ है, जिसमें हम लोग का law of conservation of mass है, लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन है, लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन है। नेक्स्ट हम लोग का एवोगाड्रो लॉ है। आगे है मोल कंसेप्ट, इससे रिलेटेड जो मोल कंसेप्ट है जिसमें हम लोग का कुछ फॉर्मूलेस हैं देख रहे हैं। Number of mole, number of mole equal to given mass by atomic mass, या फिर गिवन मास बाय जब कोई मॉलिक्यूल्स दिया हुआ रहेगा तो हम लोग क्या करेंगे, मॉलिक्यूलर मास लिखेंगे। आगे हम लोग का क्या चीज़ यहाँ पे कि नंबर ऑफ एटम्स कैसे फाइंड करते हैं, तो नंबर ऑफ एटम्स फाइंड करने के लिए number of mole into N A, N A क्या है, एवोगाड्रो नंबर है। एवोगाड्रो नंबर का वैल्यू क्या है, six point zero two two into ten to the power twenty three. Next हम लोग का नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है जिसमें नंबर ऑफ मोल होता है और यहाँ पे उसी को हम लोग क्या करेंगे, एवोगाड्रो लॉ लिखेंगे एन ए। अगर number of each atom find करने बोलेगा क्या करेंगे, number of that atom into number of mole into N A जो एवोगाड्रो नंबर है। यहाँ पे हम लोग का ये भी फॉर्मूला पूछता है कि वन मोल इक्वल टू कितना होता है, तो one mole equal to six point zero two two into ten to the power twenty three atom molecules या आयंस हो सकते हैं, या इतना ही बराबर एटॉमिक मास या मॉलिकुलर मास होते हैं, या जब वॉल्यूम फाइंड करेंगे तो हम लोग का क्या होगा, twenty two point four litre at S T P. S T P का मतलब क्या होता है, स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर, और एन टी पी का मतलब होता है नॉर्मल टेम्परेचर एंड प्रेशर। तो आप लोग इस टाइप से जो है यही टॉपिक को देखिएगा। नेक्स्ट हम लोग इसी टाइप से देखते हैं टॉपिक में क्या है, एकदम important topic को देखते जाना है। यहाँ पे क्या बोला गया है, how to calculate molecular mass, ये ऐसा क्वेश्चन भी आ सकते हैं, how to calculate molecular mass. तो मॉलिकुलर मास में जैसे सी ए ओ एच का होल टू है, यहाँ पे सी ए ओ एच का होल टू को हम लोग ऐसे कुछ फाइंड किया हुआ है, कैल्शियम का एटॉमिक मास, ऑक्सीजन का, हाइड्रोजन का, चूँकि होल टू है तो होल टू वाला में जो है हम लोग बच जाते हैं, इसलिए इसको हम लोग फाइंड करके यहाँ पे देख लिए हैं। इसी टाइप से N A two C O three ten H two O या फिर C A S O four half H two O, ऐसा का हम लोग क्या करते हैं, मॉलिकुलर मास फाइंड करते हैं। आगे है next my dear student molecularity, sorry moly molarity. Molarity जो होता है क्या होता है, number of mole of solute dissolve in one litre, और इसी को वन थाउजेंड मिलीलीटर ऑफ सॉल्यूशन में करते हैं। इसको डिनोट क्या चीज़ से करते हैं, मोल कैपिटल एम से। इसका यूनिट जो होता है मोल पर लीटर, और यहाँ पे विशेष ध्यान देना है ये जो है टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, ठीक है। आगे हम लोग का मोलालिटी, मोलालिटी किस पे ये number of mole of solute dissolve, यहाँ पे 1 लीटर है तो यहाँ पे 1 केजी करेंगे और 1000 मिली यहाँ पे मिलीलीटर है तो यहाँ पे ग्राम लिखेंगे, ऑफ सॉल्वेंट लिखेंगे, ठीक है। और इसका यूनिट क्या होता है, मोल पर केजी। ये मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन हम लोग सिंपल क्या बोलते हैं, रेशियो है number of mole of one particles का और to the total number of mole of all particles का। इसको हम लोग डिनोटेड कैसे डिनोट करते हैं और ये जो है यूनिटलेस होता है। इसी टाइप से एम्पिरिकल फार्मूला जो है, empirical formula, molecular formula, empirical formula और ये, ये एक ना एक क्वेश्चन आएगा ही, इसलिए आप लोग ये टॉपिक को देखिएगा कि एम्पिरिकल फार्मूला कैसे फाइंड करते हैं, मॉलिकुलर फार्मूला दिया हुआ रहता है तो इसी टाइप से मॉलिकुलर फार्मूला का हम लोग का वेपर डेंसिटी के टर्म में क्या फार्मूला होता है, टू इंटू वेपर डेंसिटी, ठीक है। तो इस टाइप से हम लोग क्या करते हैं, ये जो है आप लोग, अ, अ, some basic concept of chemistry का पढ़ें। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्या चीज़ यहाँ पे structure of atom. Structure of atom का हम लोग क्या है, सबसे पहले डिस्कवरी पूछ देता है कि प्रोटॉन का डिस्कवर कौन किया, इलेक्ट्रॉन का डिस्कवर कौन किया, न्यूट्रॉन का डिस्कवर कौन किया, या फिर इस टाइप से क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा कि कोई एक से कोई, अ, एलिमेंट है जिसका ए और जेड, ए मतलब मास नंबर, जेड मतलब क्या होता है एटॉमिक नंबर दिया हुआ है। तो हम लोग इसको कैसे फाइंड करेंगे, तो atomic number equal to number of proton equal to number of electron होता है फ्री एटम में। इसी टाइप से हम लोग का क्या होता है कि मास नंबर जब दिया हुआ रहेगा तो मास नंबर कैसे फाइंड करेंगे इसको हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, mass number equal to, mass number equal to हम लोग का हो जाएगा यहाँ पे, तो mass number, mass number equal to क्या होता है, number of proton plus number of neutron, या फिर नंबर ऑफ न्यूट्रॉन फाइंड करने के लिए बोलेगा तो mass number minus number of proton, या नंबर यहाँ पे एटॉमिक नंबर भी होगा। आगे है आइसोटॉप्स। आइसोटॉप्स हम लोग किसको बोलते हैं, तो जिसमें हम लोग का एटॉमिक नंबर सेम होता है और मास नंबर डिफरेंट होता है। इसी टाइप से आइसोबार किसको बोलते हैं, जिसमें एटॉमिक नंबर डिफरेंट होता है, मास नंबर सेम होता है। आइसोटोन्स किसको बोलते हैं, सेम नंबर ऑफ न्यूट्रॉन हम लोग का होता है। आइसो इलेक्ट्रॉन इसी टाइप से सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। तो इस टाइप से हम लोग जो है isotopes, isobar, isotones, iso electron को आसानी से जो है चिन्हित कर सकते हैं एग्जाम में अगर आएगा तो। नेक्स्ट है प्लैंक इक्वेशन। प्लैंक इक्वेशन क्या होता है, तो H equal to, sorry E equal to, E क्या है एनर्जी है और एच क्या है प्लैंक कांस्टेंट है, जिसका वैल्यू कितना होता है six point six two six into ten to the power minus thirty four joule per second. तो यहाँ पे ये जो ई है, ई का वैल्यू यहाँ सॉरी एच का वैल्यू क्या हो जाएगा six point six two six into ten to the power कितना, माइनस थर्टी फोर, कितना होता है, माइनस थर्टी फोर। आगे हम लोग का relationship between wavelength and frequency, यहाँ पे क्या है, ये जो न्यू है, न्यू इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या होता है, ये हम लोग का वेवलेंथ का। और इसी टाइप से डी ब्रोगली वेव इक्वेशन क्या होता है फॉर्मूला, तो lambda equal to H by M C, या फिर जब हम लोग पार्टिकल के भाषा में करेंगे तो लैम्डा इक्वल टू क्या होगा, H by M V. H क्या है हम लोग का, एच है प्लैंक कांस्टेंट, ठीक है। आगे है हेंसबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, इसमें हम लोग का क्या फॉर्मूला होता है, इसका ये जो है change in position into change in momentum, ये ग्रेटर और इक्वल टू क्या होता है, H by two pi, H by two pi. इसी टाइप से हम लोग आगे देखेंगे। आगे हम लोग का क्या है, तो ये जो है नेक्स्ट है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। ये क्वांटम नंबर वाला भी एग्जाम में आता है। क्वांटम नंबर में जो है एन का वैल्यू दिया हुआ रहेगा, एल का वैल्यू दिया हुआ रहेगा और उसमें बोलेगा सबसेल कौन सा होगा। इससे रिलेटेड हम लोग का यहाँ पे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, ये इसको एन से डिनोट करते हैं, ये साइज को बताता है, एटम के साइज को। यहाँ पे एन बराबर 1 2 3 4 5 कुछ भी हो सकता है। अजीमुथल क्वांटम नंबर जिसको डिनोट करते हैं हम लोग एल से, और यहाँ पे ये जो है शेप ऑफ ऑर्बिटल बताता है। एल इक्वल टू हमेशा एन से एक छोटा रहेगा। यहाँ पे क्या है 1 है तो यहाँ पे 0 से स्टार्ट होगा, तो 0 1 2 3। यहाँ पे सबसेल क्या हो जाएगा उसमें एस, यहाँ पे पी, यहाँ पे डी, यहाँ पे 3, 3 में हम लोग का एफ हो जाएगा। इसी टाइप से मैग्नेटिक क्वांटम नंबर में इसको डिनोट करते हैं क्या चीज़ से, एम एल से, और ये ओरिएंटेशन ऑफ ऑर्बिटल बताता है जो वेरी करता है कहाँ, माइनस एल से लेकर प्लस एल। अगर हम लोग का एल का वैल्यू 0 है तो ये माइनस जीरो से प्लस जीरो, अगर एल का वैल्यू 1 है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस वन से लेके प्लस वन तक, इस टाइप से वेरी करता है। आगे है spin quantum number, spin quantum number क्या है, M S equal to half plus plus half और माइनस हाफ। यहाँ पे हम लोग का ये जो है अपवर्ड डायरेक्शन और ये क्या है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो हम लोग का ये जो है स्पिन क्वांटम नंबर बताता है। आगे है इसमें हम लोग को पढ़ना है Pauli exclusion principle. Pauli exclusion principle क्या बोलता है, ये जो चारों क्वांटम है कोई एक एटम का, एक एटम के दो इलेक्ट्रॉन वो कभी भी एक समान नहीं होंगे, उसी के बारे में मैं पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल बताता है। ऑफ ऑफ रूल आप लोग भली भांति जानते होंगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करना है तो ऑफ ऑफ के बगैर नहीं कर पाएंगे। हुंड्स रूल मैक्सिमम मल्टीपल्सिटी ये भी आप लोग को देख लेना है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्या चीज़, नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे देखते हैं कौन सा चैप्टर, तो क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट। अब क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स में क्या-क्या पढ़ना है, कौन ऐसा टॉपिक है जो हम लोग को बार-बार आता है। यहाँ पे क्या आता है डोबेराइनर ट्राइड्स। डोबेराइनर ट्राइड्स पूछता है कि डोबेराइनर ने क्या चीज़ का खोज किया था, तो डोबेराइनर ने सबसे पहले क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स का में ये ट्राइड्स का नियम को लाया था। उसके बाद क्या है न्यूलैंड्स का ऑक्टेव न्यूलैंड ने सारेगामा पा धा नी सा के तहत जो है संगीत के सात सुर जो होते हैं, आठवां सुर के, आठवां सुर और पहला सुर का बराबर, तो उसी को ऑक्टेव्स रूल बोला गया। आगे है Mendeleev periodic table. Mendeleev periodic table जो है किस पे आधारित होता है? एटॉमिक मास पे। किस पे आधारित है? एटॉमिक मास पे। इसका जो है हम लोग को ग्रुप और पीरियड को फाइंड कर लेना है। पीरियड जो होते हैं हम लोग का सेवन होते हैं और ग्रुप कितने होते हैं हम लोग का, तो सिक्सटीन होते हैं। Modern periodic table, modern periodic table का फादर कौन है? तो ये हेनरी मोस्ले ने डिस्कवर किया था, इसलिए मॉडर्न पीरियोडिक टेबल का फादर हेनरी मोस्ले को बोला गया है, जो एटॉमिक नंबर पे डिपेंड होता है। यहाँ पे एस ब्लॉक एलिमेंट्स का जो है चार कैटेगरी में बांटा गया। ये S block, P block, D block and F block. इसको सभी का जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है पूछा गया है, N S one two two, N S two, N P one two two. यहाँ पे डी ब्लॉक का क्या है, N minus one, D one two ten, N S zero two two. इसी टाइप से ए ब्लॉक एलिमेंट्स का क्या है, N minus two, F one two fourteen और N minus one, D zero two one और N S one two two. इसी टाइप से हम लोग का क्या है, ट्रेंड्स इसमें पूछेगा। ट्रेंड्स हम लोग का पूछेगा कि एटॉमिक रेडियाई में लेफ्ट टू राइट जाएगा तो क्या होगा, तो हम लोग का डिक्रीज होगा। डाउन द ग्रुप जाएगा तो क्या होगा, इंक्रीज होगा। इसी टाइप से हम लोग का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में क्या है, लेफ्ट टू राइट जाने से इंक्रीज होगा, लेकिन डाउन द ग्रुप मतलब ग्रुप में टॉप टू बॉटम जाएगा तो क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा। यहाँ पे याद रखना हाईएस्ट जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होता है वो फ्लोरीन होता है। बहुत बार पूछा गया है क्वेश्चन, इसको आप लोग विशेष ध्यान दीजिएगा। आगे है इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी, इसमें क्या होता है, लेफ्ट टू राइट जाने से इंक्रीज होता है और डाउन द ग्रुप जाने से डिक्रीज होता है। यहाँ पे हाईएस्ट जो है वो क्या है, क्लोरीन है। इसी टाइप से आयनाइजेशन इंथैल्पी, आयनाइजेशन इंथैल्पी में भी सेम होता है, जहाँ जहाँ पे ई आवे, ई आवे वहाँ पे ट्रिक से याद कर लेना है, इंक्रीज होगा और डाउन द ग्रुप में डिक्रीज होगा। यहाँ पे भी डिक्रीज हो गया तो ये क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो गया। अब आ गए मेटेलिक प्रॉपर्टी। मेटेलिक प्रॉपर्टी में क्या होता है, लेफ्ट टू राइट जाने से डिक्रीज और डाउन द ग्रुप जाने से इंक्रीज होता है। तो इसी टाइप से हम लोग क्या करते हैं, ये जो है क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स का हो गया। क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स का होने के बाद हम लोग पहुँचते हैं कहाँ पे, ये जो है इस टाइप से हम लोग पहुँचते हैं आ, इसमें केमिकल बॉन्डिंग में, केमिकल बॉन्डिंग में क्या क्या पढ़ लेना, बॉन्ड ऑर्डर पढ़ लेना। जैसे बॉन्ड ऑर्डर पूछ देगा इसमें कि ओ टू का, एन टू का, या फिर एन टू प्लस या ओ टू टू माइनस, ये सारा चीज़ का हम लोग को पढ़ लेना है। यहाँ पे और एक ये सब भी कंडीशन पूछता है, S O four two minus या फिर P O four three minus, ये सारा चीज़ का भी हम लोग का क्या होता है, बॉन्ड ऑर्डर पूछ देता है। तो इसको भी आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। हाइब्रिडाइजेशन, हाइब्रिडाइजेशन जैसे क्या हो जाएगा, एस पी हो गया, एस पी टू हो गया, एस पी थ्री हो गया, तो ये सारा चीज़ जो है आप लोग जो है देख लीजिएगा, ठीक है।
हाइब्रिडाइजेशन भी इंपॉर्टेंट है, इसका शेप भी पूछ देता है। शेप में क्या है, B S C P R rule, regular shape और इरेगुलर शेप को भी पूछ देगा कि इसका शेप क्या हो जाएगा। तो आप लोग एक एक चीज़ टॉपिक को जो है अच्छे से देख लीजिएगा, एनर्जी लेवल डायग्राम भी पढ़ लीजिएगा थोड़ा सा। इसमें ब-, यहाँ पे मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज, बॉन्ड ऑर्डर वगैरह बहुत सारा चीज़ है। डायपोल मोमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा। आगे है हम लोग का थर्मोडायनेमिक्स। थर्मोडायनेमिक्स में क्या कहाँ से क्वेश्चन आता है, तो टाइप्स ऑफ सिस्टम में जहाँ ओपन सिस्टम, क्लोज सिस्टम और आइसोलेटेड सिस्टम से रिलेटेड आता है। ओपन सिस्टम बोलते हैं जिसमें मैटर और एनर्जी जो है दोनों एक्सचेंज होता है सराउंडिंग और सिस्टम में। क्लोज सिस्टम किसको बोलते हैं, जिसमें हम लोग का एनर्जी एक्सचेंज होता है जबकि मैटर एक्सचेंज नहीं होता है। और आइसोलेटेड सिस्टम किसको बोलते हैं, जिसमें ना ही मैटर ना ही एनर्जी एक्सचेंज होता है। इस टाइप से हम लोग का एग्जाम्पल ऑफ क्या है, यहाँ पे एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी का, इंटेंसिव प्रॉपर्टी का, स्टेट फंक्शन का, पाथ फंक्शन का, ये सारा चीज़ का एग्जाम्पल आप लोग जल्दी जल्दी देख लीजिएगा। नेक्स्ट है हम लोग का टाइप्स ऑफ प्रोसेस से क्वेश्चन। इसमें आइसोथर्मल प्रोसेस क्या होता है, एडियाबेटिक प्रोसेस क्या होता है, आइसोकोरिक क्या होता है, आइसोबेरिक क्या होता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा। आगे है zeroth law of thermodynamics, first law of thermodynamics, entropy, enthalpy, ये सारा चीज़ जो है यहाँ पे C P minus C V equal to R, इसमें रिलेशन पूछ देगा। या फिर इंथैल्पी में H equal to U plus P V या delta H equal to delta U plus P delta V, यहाँ पे पूछा हुआ है कि डेल्टा यू क्या है, इसको बोलते हैं क्या चीज़, चेंज इन इंटरनल एनर्जी। आगे है Gibbs free energy. Gibbs free energy में क्या पढ़े हैं कि delta G equal to delta H minus T delta S. यहाँ पे डेल्टा एच क्या है, तो डेल्टा एच जो है हम लोग का क्या है, इंथैल्पी है, और टी टेम्परेचर है, और डेल्टा एस क्या है हम लोग का इंट्रोपी। इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछ सकता है। आगे हम लोग का जल्दी जल्दी हम लोग कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट हम लोग का क्या है, केमिकल इक्विलिब्रियम। केमिकल इक्विलिब्रियम में क्या क्या टॉपिक पढ़ लेना है कि लॉ ऑफ मास एक्शन पढ़ लेना है। इसमें बोलता है क्या चीज़, कि rate of reaction directly proportional to active mass of reactant. आगे हम लोग का यदि ऐसा दिया हुआ रहेगा A plus B equilibrium C D, तो हम लोग का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट फाइंड करने के लिए बोलेगा। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो हम लोग का जो प्रोडक्ट होगा उसका कंसंट्रेशन और डिवाइडेड बाय क्या होगा, जो रिएक्टेंट होगा उसका कंसंट्रेशन। आगे हम लोग का एसिड और बेस से रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा, जिसमें Arrhenius concept of acid and base. हम लोग जानते हैं एसिड क्या होता है, तो आर्हेनियस के अनुसार रिलीज एच प्लस आयन जो करेगा सॉल्यूशन में, बेस जो रिलीज करेगा वो एच माइनस आयन सॉल्यूशन में। उसी टाइप से Bronsted Lowry concept of acid and base में क्या पूछ देगा, एसिड क्या है, तो एसिड इसमें क्या होता है, डोनेट एच प्लस आयन जो प्रोटॉन। इसी टाइप से बेस क्या हो जाएगा, accept H plus ion proton. और यहाँ पे इसी से रिलेटेड जो है कंजुगेट एसिड, कंजुगेट एसिड जो है ए से स्टार्ट है, इसलिए एक्सेप्ट एच प्लस आयन। यहाँ पे कंजुगेट बेस, बेस का मतलब बी से स्टार्ट है तो बी से बाहर होना, लूज होना, एच प्लस आयन। तो ये सारा चीज़ जो है ट्रिक आप लोग देख लीजिएगा एकदम जल्दी जल्दी से।
ताकि आप लोग को जो है वो एग्जाम लिखने में आसानी होगा, कहीं दिक्कत नहीं होगा। आगे है concept, Lewis concept of acid and base. इसके अनुसार जो एसिड किसको बोलते हैं, जो एक्सेप्ट करता है पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को। बेस किसको बोलते हैं, तो जो रिलीज करता है इलेक्ट्रॉन को, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को। तो ये सारा चीज़ जो है आप लोग पढ़ लीजिएगा। बाकी चैप्टर जो है वो मैं बना नहीं पाया चूँकि आप लोग का जो है वो, अ, वीडियो ना लंबा हो इसलिए। तो आप लोग देखिए और इस ये सब सारा चीज़ को जो है एक बार याद कर लीजिएगा और अगेन एंड अगेन देख लीजिएगा, उसके बाद आप लोग एग्जाम लिखने जाइएगा। Thank you.